Hello friends, SG exam YouTube channel आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप सब लोगों को यहाँ पर आईसीआर के रिज़ल्ट के बारे में एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूँ कि आईसीआर का रिज़ल्ट कब आ सकता है, कब आने वाला है, इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट आपको मैं आपको बताऊँगा यहाँ पर। देखिए, सबसे पहले आप सब लोगों को पता है कि 15 सितंबर 2021 को आपकी आंसर की आई थी, जिसे आपको तीन दिन का टाइम मिला था और 17 सितंबर 2021 तक आपको आंसर की को चैलेंज करना था, ठीक है। और उसके बाद देखिए, ये आंसर की का जो शेड्यूल है वो आपके सामने यहाँ पर है, आप इसे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। इस पेज पे आपको पहुँचने के लिए सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र ओपन करना पड़ेगा और वहाँ पर आपको N T A dot I C R dot N I C dot in click करना होगा। पहला इंटरफेस जो आएगा उसी पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस वाले पेज पे आप पहुंच जाएंगे, ठीक है। अब देखिए, मैं आपको बता दूं कि लास्ट ईयर भी आई सी आर का एग्ज़ाम एन टी ए बोर्ड ने ही करवाया था और लास्ट ईयर आपकी आंसर की स्टार्टिंग जो आंसर की थी जिसे आपको चैलेंज करना था वो आपका ट्वेंटी अक्टूबर को आया था, ठीक है। ट्वेंटी अक्टूबर को आपकी आंसर की आई थी। उसके बाद उसे रिवाइज्ड करके चैलेंजिंग क्वेश्चन को एक्सेप्ट करके उन्होंने एक नवंबर को एक नवंबर को रिवाइज्ड आंसर की डाल दी गई थी, यानी टेन टू इलेवन डेज़ में रिवाइज्ड आंसर की वापस से डाल दी गई थी कि इस बार भी मैक्सिमम उतना ही टाइम लगने वाला है। अगर हम 15 सितंबर में टेन टू इलेवन डेज़ अगर ऐड करते हैं तो 25 टू 26 सितंबर को आपकी 2021 को आपकी आंसर की दोबारा से आ जानी चाहिए। और देखिए, लास्ट ईयर रिजल्ट है वो टू नवंबर 2021 20 को आ गया था, ठीक है। यानी आपका उसी के यानी जो आंसर की डाली गई थी उसके 10 दिन बाद आपका रिजल्ट आ गया था। यानी रिजल्ट की जो डेट है अभी के अकॉर्डिंग 2021 में जो रिजल्ट की डेट है वो आपके 26 सितंबर टू 27 सितंबर के आसपास हो जानी चाहिए। यानी ये मैं आपको श्योर कह सकता हूँ कि इसी सितंबर के लास्ट तक या फिर सितंबर के जो बचे हुए दिन हैं इनमें या फिर फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में आपका रिज़ल्ट डेफिनेटली आ जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, रिज़ल्ट आने के बाद एक दो दिन में ही आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाती है, तो आप लोग बिल्कुल अप टू डेट रहें, अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लें। जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने हैं वो सारे के सारे आप बनवा लें। उसमें जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास, जो भी हैं आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट्स वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आप रेडी कर लें। और देखिए, आपका रिज़ल्ट जब आएगा तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए, जो ये वाला इंटरफेस है इसमें देखिए यहाँ पर आपके जस्ट ऊपर जैसे आपने देखा होगा आंसर की चैलेंजिंग में यहाँ पर आपके पास आ रहा था व्यू ओवर आंसर की, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपना स्कोर कार्ड आ जाएगा, यूजी का स्कोर कार्ड आ जाएगा। उस स्कोर कार्ड पे आपको क्लिक करना है, अपने एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से आपको अपना स्कोर कार्ड चेक कर लेना है, मेरे कितने मार्क्स आए हैं, और उसे डाउनलोड भी कर लेना है, क्योंकि डाउनलोड करने के बाद जब काउंसलिंग करवाते हैं तब स्कोर कार्ड की नीड होती है और कॉलेज में भी स्कोर कार्ड की नीड होती है, तो आप स्कोर कार्ड का भी थोड़ा ध्यान रखें, ठीक है दोस्तों। यानी मेरी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो मुझे आइडिया लगता है उसके अकॉर्डिंग दो चार दिन में आपका रिजल्ट डेफिनेटली आ जाएगा, या फिर फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में डेफिनेटली आपका रिजल्ट आ जाएगा। यानी रिजल्ट आने में ही है, आजकल में कभी भी आपका रिजल्ट आ सकता है, इसीलिए आप ऑफिशियल साइट पे अप टू डेट रहें।